हेलो नमस्कार साथियों, welcome to Royal Study. दोस्तों SSC CPO EXAM 2024 का स्पेशल एनालिसिस हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं। आज 28 जून 2024 को हम 2nd shift का एनालिसिस कर, कवर करेंगे। इससे पहले हम फर्स्ट शिफ्ट का जो एनालिसिस वीडियो है हमने दे दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर से जाकर देख लीजिएगा। और गाइज इस वीडियो की पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम और एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। इससे पहले वाली पीडीएफ हमने टेलीग्राम पर अपडेट कर दी है। क्लियर है गाइज? आगे आने वाले दिनों में आपका एग्जाम है 3rd shift में, इसके अलावा 29 तारीख में भी आपका एग्जाम है। तो आप हमें नंबर पर अपने क्वेश्चन जरूर से सेंड करें ताकि हम आपको सबसे सटीक और सबसे पहले सबसे सटीक इन्फॉर्मेशन और सबसे सटीक क्वेश्चंस दे पाएँ। तो आप जरूर से इन नंबर पर व्हाट्सएप पर क्वेश्चन सेंड करिएगा एग्जाम सेंटर से निकलने के तुरंत बाद। देखिए आज हमें जो क्वेश्चंस भेजे ये शिवकांत चौरसिया जी जो कि उदयपुर से हैं, कपिल चाहर जी जो कि लखनऊ से हैं, इसके अलावा प्रज्वल मोतगारे जी जो कि इंदौर से हैं, प्रतिभा गंगवार जी जो कि गुवाहाटी से। तो इन सभी ने काफ़ी अच्छे तरीके से क्वेश्चंस बताए, यहाँ तक कि इन्होंने एक एक क्वेश्चंस हमें बता दिया है कि कहाँ से और किस टॉपिक से एग्जाम में क्वेश्चंस बना था। क्लियर है? तो आप सभी पूरा वीडियो देखकर जाएं और यहाँ से काफ़ी हद तक आपको आइडिया लगेगा कि एग्जाम में क्या पैटर्न आपका फॉलो हो रहा है। हम सबसे पहले जीके जीएस करंट अफेयर को निपटाएंगे, उसके बाद में इंग्लिश, फिर मैथ्स और रीजनिंग की ओर आगे बढ़ेंगे। तो आइए फटाफट स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। तो गाइज हमारा पहला जो प्रश्न है ये स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, सिंधु नदी की सहायक नदी कौन सी है? अब देखिए फर्स्ट शिफ्ट में जो क्वेश्चन बना था वहीं से ये क्वेश्चन हमने आपको बता दिया था और वहीं से ये क्वेश्चन सीधा सीधा निकल कर आ रहा है। सिंधु नदी की जो सहायक नदियां हैं सारी हमने कवर करवा दी थी, बाएं तरफ की और दाएं तरफ की। क्लियर है? तो देखिए यहाँ पर अगर बाएं तरफ की पूछा गया हो तो वो बता देना है, दाएं तरफ की जो भी हो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग इस तरह के क्वेश्चंस को हैंडल किया जाता है। अब इनमें झेलम, चिनाब, व्यास और सतलज ये नदियां हैं। इसके अलावा श्योक, गिलगित, काबुल ये नदियां भी इसमें आती है सिंधु की सहायक नदियों में। तो जहां तक बात हो रही है सतलुज आपको ऑप्शन में मिला होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। इसके अलावा चिनाब भी हो सकता है। तो सिंधु नदी की प्रमुख बाएं किनारे की जो सहायक नदियां हैं इनमें झेलम, चिनाब, व्यास, सतलज और जास्कर नदी आती हैं। और इसके दाहिने किनारे की जो सहायक नदियां हैं इनमें श्योक, गिलगित, इसके अलावा काबुल नदी है दाहिने किनारे पर। एक सहायक नदी एक मीठे पानी की धारा है जो एक बड़ी धारा या नदी में मिलती है। बाईं ओर जो है सहायक नदी वह धारा है जो मुख्य रूप से या मुख्य नदी को उसके बाईं ओर से मिल, मिलाती है और दाईं की ओर सहायक नदी इसमें मिलती है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की अधिकतम संख्या क्या है? तो यह 34 आपका करेक्ट आंसर रहेगा, 34। भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की अधिकतम संख्या जो है 34 है। और भारत के मुख्य न्यायाधीश और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं इनके द्वारा संविधान का आर्टिकल होता है 124 इसके खंड 2 के तहत की जाती है। अनुच्छेद 131 उच्चतम न्यायालय की मूल अधिकारी से संबंध रखता है और आर्टिकल 143 यानी कि 143 जो है ये सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति का प्रावधान करता है, जो सर्वोच्च न्यायालय की सलाहकार अधिकारिता भी मानी जाती है।
अगला क्वेश्चन है, पटियाला घराना के संस्थापक कौन है? इनका नाम है मियाँ कल्लू। मियाँ कल्लू जो है ये पटियाला घराना के संस्थापक है, ध्यान रखिएगा। पटियाला घराने की स्थापना की थी उन्नीसवीं शताब्दी के मध्य में मियाँ कल्लू ने। और कल्लू जो है इनको कालू मियाँ खान के नाम से भी जाना जाता है। जयपुर के दरबार, जयपुर दरबार के सारंगी वादा किए थे कल्लू मियाँ। हालांकि कुछ विद्वानों का मानना है कि दित्ते खां के बेटे मियाँ कालू ने ही इस घराने की शुरुआत की थी। इसके बाद में उसके, उनके बेटे ने भी इस घराने को बढ़ावा देने में योगदान दिया था। वहीं यह भी माना जाता है कि उस्ताद अली बख्श खान और उस्ताद फ़तेह अली खान ने पटियाला घराने की गायन परंपरा को लोकप्रिय बनाया था। पटियाला घराने में ठुमरी और ख्याल दोनों तरह के गायन होते हैं, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन बनेगा कि ठुमरी और ख्याल दोनों तरह के जो गायन होते हैं किस घराने में होते हैं, तो पटियाला घराने में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2028 में ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो ये लॉस एंजल्स करेगा, अमेरिका का ये शहर है कैलिफोर्निया। तो लॉस एंजल्स कैलिफोर्निया संयुक्त राज्य अमेरिका 2028 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की मेजबानी करेगा। क्लियर है। 2024 में पेरिस ओलंपिक खेलों में शामिल करने के लिए प्रस्तावित अतिरिक्त खेल के रूप में स्केटबोर्डिंग, स्पोर्ट क्लाइंबिंग, सपोर्टिंग और ब्रेकिंग की पुष्टि की गई है। पेरिस जो करेगा ये ओलंपिक खेल 2024 की मेजबानी करेगा और 2028 की मेजबानी करेगा लॉस एंजल्स अमेरिका। अगला क्वेश्चन है, मृणालिनी मृणालिनी साराभाई किस प्रकार के नृत्य के लिए प्रसिद्ध थी? तो भरतनाट्यम आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मृणालिनी साराभाई। विक्रम साराभाई की पत्नी थी ये। मृणालिनी साराभाई एक भारतीय शास्त्रीय नृत्यांगना और कोरियोग्राफर थी। उन्होंने प्रसिद्ध वैज्ञानिक विक्रम साराभाई से शादी की थी। मृणालिनी साराभाई पद्मश्री 1965 में इनको मिला, पद्म भूषण मिला उन्नीस सौ बानवे में। इसके अलावा 1994, उन्नीस सौ चौरानवे में नई दिल्ली में प्रतिष्ठित संगीत नाटक अकादमी फेलोशिप से भी इनको सम्मानित किया गया था। और नृत्य के क्षेत्र में उनका सबसे बड़ा योगदान 1950 में, यानी कि उन्नीस सौ उनचास में, 1949 में अहमदाबाद में अपने पति के साथ यानी कि विक्रम साराभाई के साथ में स्थापित किया गया डरपाना या डारपाना अकादमी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट है। इनका सबसे बड़ा योगदान है नृत्य के क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है, 2020 ओलंपिक खेलों में नीरज चोपड़ा ने कितनी दूरी तक भाला फेंककर स्वर्ण पदक जीता था? तो ये जीता था सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर भाला फेंका था नीरज चोपड़ा ने 2020 ओलंपिक खेलों में। तो याद रखिएगा सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर रहेगा आपका करेक्ट आंसर। नीरज चोपड़ा ने 2020 टोक्यो ओलंपिक में भाला फेंक स्वर्ण पदक में स्वर्ण पदक यानी कि भाला फेंक स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था और ओलंपिक में एथलेट में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय जो एथलीट थे ये बन गए। नीरज चोपड़ा का सतासी दशमलव पाँच आठ मीटर का विजय थ्री है ना, विजय थ्रो इसको कहा जाता है, ये भी भारत के लिए राष्ट्रीय रिकॉर्ड रहा था। नीरज चोपड़ा हरियाणा से आते हैं, आपको पता होना चाहिए कि एथलीट है और उन्होंने अपने करियर की जो शुरुआत की थी पहलवान के रूप में की थी, बाद में उन्होंने भाला फेंकना शुरू किया था। अगला क्वेश्चन है 2022 शीतकालीन ओलंपिक में रजत पदक किसने जीता? इस तरह का क्वेश्चन है, पर ये इनकम्प्लीटेड है, अधूरा, आधा अधूरा क्वेश्चन है, इसका पैटर्न चेंज है। आप थोड़ा सा करेक्शन इसमें करके बताइएगा कि किस बारे में यहाँ पर क्वेश्चन बना है। भारतीय संविधान का आर्टिकल 21 किससे रिलेटेड है? तो जीवन का अधिकार से ये प्रावधान करता है आर्टिकल 21 अनुच्छेद 21 मौलिक अधिकारों से संबंधित है और भारत के संविधान के भाग तीन में शामिल प्रमुख लेखों में से एक ये है। अनुच्छेद 21 जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा है। कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन या, या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा और यह जाति या लिंग के बावजूद सभी व्यक्तियों को जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की गारंटी देता है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ व्यक्तियों को मानवीय गरिमा के साथ, यानी कि माफ कीजिएगा अगला पॉइंट है, यहाँ व्यक्तियों को मानवीय गरिमा के साथ जीवन जीने का अधिकार की गारंटी देता है और जीवन के सभी पहलू व्यक्ति के जीवन को सार्थक, पूर्ण और योग्य जीने बनाने के में जाते हैं। अगला क्वेश्चन है आर्टिकल 169 अनुच्छेद 170 किससे रिलेटेड है या किससे संबंधित है? तो संसद को किसी राज्य में एक परिषद बनाने या समाप्त करने की अनुमति देता है यदि राज्य की विधानसभा उस प्रभाव के लिए एक प्रस्ताव पारित करती है तो। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 169 राज्यों में विधान परिषदों के निर्माण और उन्मूलन से जुड़ा हुआ है। इस अनुच्छेद के मुताबिक अगर किसी राज्य की विधानसभा विधान परिषद बनाने या खत्म करने के लिए प्रस्ताव पारित करती है तो संसद उस पर कार्यवाही कर सकती है और इस प्रस्ताव को विधानसभा की कुल सदस्यता के बहुमत और मौजूद और वोट देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई जो बहुमत है इससे पारित होना चाहिए। इसके बाद संसद के दोनों सदन इस पर प्रस्ताव के मुताबिक अधिनियम जो है पारित कर सकते हैं या करते हैं। अगला क्वेश्चन हर्षचरित से बना है कि हर्षचरित पुस्तक जो है इसके लेखक कौन है? तो बाणभट्ट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हर्षचरित्र पुस्तक के लेखक बाणभट्ट। हर्षचरित राजा हर्षवर्धन की जीवनी है। बाणभट्ट राजा हर्ष के दरबारी कवि थे। ये भी क्वेश्चन आपसे बन सकता है। और वे संस्कृत साहित्य के महान संरक्षकों में से एक थे। बाणभट्ट विश्व के सबसे पुराने उपन्यास कादम्बरी के लेखक थे। तो याद रखिएगा, इसके अलावा हर्षचरित्र के लेखक भी बाणभट्ट ही हैं। अगला क्वेश्चन है उत्तर और उत्तर पश्चिम, उत्तर और उत्तर पश्चिमी भारत में दिन के समय चलने वाली तेज गर्म शुष्क हवाओं को क्या कहते हैं? तो इसको लू बोला जाता है। लू, लू जो होती है ये उत्तर और उत्तर पश्चिम भारत में दिन के समय चलने वाली तेज गर्म और शुष्क हवाएं हैं। ये हवाएं उत्तरी मैदानी इलाकों में चलती हैं जो पंजाब से बिहार और दिल्ली से पटना के बीच में तेज होती हैं।
अगला क्वेश्चन है 2022-23 करंट से क्वेश्चन आपका बनाया, एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं मिल पाए थे, जो भी मिले थे वो ऑलरेडी हमने नीरज चोपड़ा वगैरह वाले जो ओलंपिक वगैरह, टोक्यो ओलंपिक, इनसे रिलेटेड थे बता दिए, बाकी और भी बने थे। क्लियर है। टोक्यो ओलंपिक में किस मुक्केबाज ने कांस्य जीता? तो ये लवलीना बोरगोहेन ने जीता, ध्यान रखिएगा। लवलीना बोरगोहेन एक भारतीय मुक्केबाज है जो 69 किलोग्राम वर्ग में खेलती हैं और 23 साल की हैं, असम के गोलाघाट जिले के रहने वाली है ये। उन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2021 में महिला वेल्टरवेट वर्ग में कांस्य पदक जीता है और इस जीत के साथ ही 2008 और 2012 ओलंपिक में क्रमशः विजेंदर सिंह और एमसी मेरी कॉम के कांस्य के बाद भारत के लिए ओलंपिक में पदक जीतने वाली ये तीसरी मुक्केबाज बन गई है लवलीना बोरगोहेन। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी शैली के जनक कौन है? तानसेन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तरी क्षेत्रों का शास्त्रीय संगीत है और इसे शास्त्रीय संगीत या उत्तर भारतीय शास्त्रीय संगीत के नाम से भी जाना जाता है। इसकी जो जड़ें हैं बारहवीं शताब्दी ईस्वी में देखी जा सकती है, जब यहाँ कर्नाटक संगीत दक्षिण शास्त्रीय परंपराओं से अलग हो गया। ध्रुपद, ख्याल और तराना हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत से जुड़ी तीन प्रमुख गायन शैली या शैलियां हैं। अगला क्वेश्चन है, सितारा देवी निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली से संबंधित है? तो कथक से इनका संबंध है सितारा देवी का। कथक की उत्पत्ति ब्रजभूमि की रासलीला से हुई है, जो उत्तर प्रदेश का एक पारंपरिक नृत्य भी माना जाता है। कथक जो है काठिया द्वारा किया जाता है, जो हाव भाव और संगीत के साथ महाकाव्य के छंदों का पाठ करता है। सितारा देवी कथक नृत्य से संबंधित है, ये आपको विशेष करके याद रखना है, क्वेश्चन बनते हैं। इसके अलावा इनको पद्मश्री भी मिल चुका है, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार, इसके अलावा नृत्य निपुण कालिदास सम्मान की प्राप्तकर्ता ये रह चुकी हैं। सितारा देवी भारत की एक प्रसिद्ध शास्त्रीय कथक नृत्यांगना थी, जिनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ बीस में कलकत्ता के महान भारतीय त्योहार दिवाली के दिन हुआ था। क्लियर है। और चूंकि वह दिवाली के दिन पैदा हुई थी इसलिए उनका नाम धनलक्ष्मी, जिनका उपनाम धन्नो भी रखा गया है, और वह वाराणसी के ब्राह्मण परिवार से ताल्लुक रखती थी। अगला क्वेश्चन है हमारा, मार्ले मिंटो संशोधन अधिनियम का पारित किया गया था, ये उन्नीस सौ नौ में किया गया था, ध्यान रखिएगा। मार्ले मिंटो सुधार, जिसे भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ भी कहा जाता है, साल उन्नीस सौ नौ में लागू किया गया था और इस अधिनियम को भारत के तत्कालीन वाइसराय थे लॉर्ड मिंटो, इन्होंने पेश किया था, उन्हीं के नाम पर मिंटो मॉर्ले मिंटो सुधार इसका नाम रखा गया। और उस समय लॉर्ड मॉर्ले भारत के राज्य सचिव थे, तो दोनों का नाम इसमें ऐड किया गया, मॉर्ले और मिंटो। क्लियर है। और अधिनियम इसको बना दिया गया। इस अधिनियम के कुछ प्रावधान भी रहे थे, जैसे कि चुनाव प्रणाली के सिद्धांत को भारत में पहली बार मान्यता मिली थी, गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद में पहली बार भारतीयों को प्रतिनिधित्व मिला, इसके अलावा केंद्रीय एवं विधान परिषदों के सदस्यों को सीमित अधिकार दिए गए, और नेक्स्ट है ब्रिटिश भारत में पृथक निर्वाचन मंडल का प्रावधान किया गया।
अगला क्वेश्चन है, मनरेगा अधिनियम कब लागू हुआ? तो ये हुआ अगस्त 2005 में। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा इसको कहा जाता है और अगस्त 2005 में भारतीय संसद ने मनरेगा यानी कि नरेगा पारित किया था। यह 2 फरवरी 2006 को लागू हुआ। यहाँ पर बात की जा रही है अधिनियम की, तो हमको अधिनियम ही बताना है। अगस्त 2005 में पारित किया था और ये जो लागू किया गया था 2000 फरवरी 2 फरवरी 2006 में किया गया था। 2 अक्टूबर 2009 को नरेगा अधिनियम का नाम बदलकर मनरेगा कर दिया गया। लाभार्थियों को कम से कम एक तिहाई महिला होनी चाहिए, ये शर्त भी इसमें कई सारी वैसे शर्तें इसमें हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन से कि भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के तहत भारत पर ब्रिटिश सत्ता को ब्रिटिश साम्राज्य से हस्तांतरित कर दिया गया था और इस अधिनियम के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी का परिसमापन कर दिया गया था और शासन क्षेत्र और राजस्व संबंधित शक्तियां कंपनी से ब्रिटिश क्राउन को दे दी गई थी। और इस अधिनियम के तहत भारत के गवर्नर जनरल का जो पदनाम था ये बदलकर भारत का वाइसराय कर दिया गया था। वाइसराय भारत के ब्रिटिश राज का प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व हुआ करता था। अगला का क्वेश्चन है हमारा, किराना घराने के संस्थापक कौन थे? अब्दुल करीम खां और अब्दुल वाहिद खान आपका करेक्ट आंसर रहेगा। किराना घराने का संस्थापक कौन है? अब्दुल करीम खां और अब्दुल वाहिद खां। यही आपको नाम दिखा होगा करीम खां का, I think दोनों अगर मिला हो तो दोनों भी लगा सकते हैं। किराना घराना हिंदुस्तान के सबसे लोकप्रिय ख्याल घरानों में से एक है और इस संगीत विद्यालय का नाम उत्तर प्रदेश के शामली क्षेत्र में किराना या किराना से उपजा, जो उस्ताद अब्दुल करीम खां और उस्ताद अब्दुल वहीद खां जैसे दिग्गजों का गृहनगर भी है, जिन्होंने इस घराने की स्थापना की। किराना शैली मुख्य रूप से स्वर या व्यक्तिगत स्वर, विशेष रूप से खटीक समस्वरम और स्वर अभिव्यक्ति से संबंधित माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रधानमंत्री रोजगार योजना PMRY किस वर्ष शुरू की गई? प्रधानमंत्री यानी पीएम रोजगार योजना जो शुरू की गई 1993 में शुरू की गई। भारत सरकार ने पूरे देश में रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए उन्नीस सौ तिरानवे में प्रधानमंत्री रोजगार योजना का शुभारंभ किया। शिक्षित बेरोजगार और गरीबों द्वारा सूक्ष्म उद्यम स्थापित करके शिक्षित बेरोजगार युवाओं को रोजगार प्रदान करने के लिए प्रधानमंत्री रोजगार योजना को परिकल्पित किया गया था और इस योजना में सभी शिक्षित बेरोजगार युवाओं को न्यूनतम योग्यता आठवीं कक्षा उत्तीर्ण शामिल था। अगला क्वेश्चन है, कृष्णदेव रॉय ने कौन सा मंदिर बनवाया था? तो इन्होंने हजारा विट्ठल स्वामी मंदिर बनवाए थे, दोनों मंदिर क्लियर है। विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा जो मंदिर है कृष्णदेव राय के शासनकाल के दौरान बनाया गया था। कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के तुलुव वंश के शासक थे और उनके शासनकाल की विशेषता विस्तार और समेकन थी। उन्हें कुछ बेहतरीन मंदिरों के निर्माण और कई महत्वपूर्ण दक्षिण भारतीय मंदिरों के प्रभावशाली गोपुरम जोड़ने का श्रेय दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कत्थक रानी किसे कहा जाता है? सितारा देवी को कहा जाता है। सितारा देवी विश्व प्रसिद्ध कत्थक नृत्यांगना है, गायिका और अभिनेत्री ये हैं। उन्हें कत्थक की रानी के नाम से जाना जाता है। कत्थक नृत्य उत्तर भारतीय शास्त्रीय नृत्य है। कथा कहे सो कथक कहलाए। कथक शब्द का जो अर्थ है कथा को है, नृत्य रूप से कथन करना होता है।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 164 टू किससे रिलेटेड है? तो ये राज्य मंत्रिपरिषद राज्य की विधानसभा के सामने सामूहिक रूप से जवाबदेह होती है, ये कहता है आर्टिकल 164 टू। भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ चौंसठ दो के मुताबिक राज्य मंत्रिपरिषद राज्य की विधानसभा के सामने सामूहिक रूप से जवाबदेह होती है। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ में मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति से जुड़े कुछ और भी प्रावधान हैं। मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है, आपको पता ही है, और विधानसभा चुनाव में जिस पार्टी को बहुमत मिलता है उसके नेता को मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, ग्रीमस या ग्राइमस पुस्तक के लेखक कौन है? तो सलमान रुश्दी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 1970 के दशक के दौरान उन्होंने लंदन में एक विज्ञापन कॉपीराइट के रूप में काम किया, क्लियर है। और उनका पहला प्रकाशित जो उपन्यास है ग्रीमस, इसका नाम है, 1975 1975 में प्रकाशित हुआ। सलमान रुश्दी का अगला उपन्यास मिडनाइट चिल्ड्रन 1981 में आधुनिक भारत के बारे में एक कहानी थी, एक अप्रत्याशित आलोचनात्मक और लोकप्रिय सफलता थी जिसने उन्हें अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाई थी। तो ये कुछ इनकी याद रखिएगा, डिटेल है इनके बारे में, सलमान रुश्दी के बारे में। अगला क्वेश्चन चोलवंश से रिलेटेड है, बाकी हमें पूरा क्वेश्चन नहीं मिला है कि चोलवंश से क्या क्वेश्चन बना था, हमने डिटेल बता दी है। दक्षिण का जो चोल साम्राज्य नौवीं शताब्दी ईस्वी में उभरा था, 850 से बारह तक। चोल साम्राज्य का जो संस्थापक था या चोल राजवंश का संस्थापक था ये विजयालय था। विजयालय ने 850 ईस्वी में तंजोर पर कब्जा कर लिया और उन्होंने नरकेसरी की उपाधि ली। चोलों की जो प्राचीन राजधानी थी ये पल पलियारई थी, पलियारई। और आदित्य चोल ने पल्लव राजा परा, अपराजित को हराया और टोंडन मालडल पर कब्जा कर लिया था इन्होंने, और मडु आईकोंडा की उपाधि इन्होंने ली थी। तो ये सारी डिटेल है यहाँ पर। अब गाइज यहाँ पर देखिए सेकंड शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन हमें मिले सारे के सारे हमने आपको बता दिए डिटेल के साथ में और यहाँ पर आंसर के साथ में। बाकी अगर आपको और कोई क्वेश्चन भी पता हो तो आप कमेंट में कमेंट करके जरूर से बताइएगा, ताकि हम आपको नेक्स्ट शिफ्ट में वो सारे क्वेश्चंस कवर करवा देंगे। क्लियर है। अब हम इंग्लिश की ओर आगे बढ़ते हैं। इंग्लिश में देखिए पांच जो क्वेश्चंस बने पैसे से बने, क्लोज टेस्ट क्वेश्चन, आइटम से चार से पांच क्वेश्चन है, वो के पूछा गया, सिनोनियम से चार से पाँच है, एंटोनियम से चार से पाँच है, आर्टिकल एरर दो आपके पूछे गए, वॉइस से दो क्वेश्चन बने हैं, प्रीपोजिशन पूछा गया, वन वर्ड और पी क्यू आर से भी क्वेश्चन बने हैं। अगर मैथ्स में बात करें गाइस तो औसत से एक क्वेश्चन है, एस आई सी से चार क्वेश्चन है, नंबर सिस्टम से है, सिंप्लीफिकेशन से चार से पाँच क्वेश्चन है, मेंसुरेशन टू डी थ्री D से एक क्वेश्चन है आपका, प्रतिशत से दो क्वेश्चन है, लाभानी से एक क्वेश्चन है, समीकार से तीन क्वेश्चन है, रेलगाड़ी से क्वेश्चन है, चाल दूरी से क्वेश्चन है, डी आई से तीन क्वेश्चन है, एलसीएम एचसीएफ से क्वेश्चन है, बोडमास से क्वेश्चन है, ज्योमेट्री से दो क्वेश्चन है, इसके अलावा अनुपात से तीन क्वेश्चन पूछे गए, विभाजित वाले क्वेश्चंस भी बने हैं। रीजनिंग में सिटिंग अरेंजमेंट से एक क्वेश्चन है, पजल से क्वेश्चन, कोडिंग डिकोडिंग से पाँच से छह क्वेश्चन है, ब्लड रिलेशन से दो क्वेश्चन है, पेपर कटिंग से पूछा गया है, मिरर इमेज से तीन क्वेश्चन है, दिशा निर्देशन से दो क्वेश्चन है, पाँच से दो क्वेश्चन पूछे गए, डिक्शनरी से दो क्वेश्चन है, रैंकिंग से एक क्वेश्चन है, वेन डायग्राम से तीन क्वेश्चन है, अल्फाबेट से क्वेश्चन है, कथन निष्कर्ष से है, आकृति से पूछा गया। इसके अलावा मिसिंग नंबर लुप्त संख्या से है क्वेश्चन, नंबर सीरीज से चार क्वेश्चन है, प्रायिकता से भी क्वेश्चन बनाए।
यहाँ पर हमने ओवरव्यू दे दिया है ऑल चार सब्जेक्ट का, पूरे के पूरे जो चार सब्जेक्ट आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, जैसे कि जीके, इंग्लिश पूछी गई है आपकी, इसके अलावा मैथ्स पूछा गया और आपकी रीजनिंग पूछी गई। तो ये जो चारों सब्जेक्ट हैं इनमें हमने पूरे पूरे क्वेश्चंस, यहाँ तक कि जितना हमें डेटा मिल पाया सारा का सारा हम आपको यहाँ पर बता दिया है। आगे भी हम आपको एनालिसिस आपके लिए जल्दी ही लेकर आ रहे हैं, तो अगर आपको और भी कोई क्वेश्चन पता हो सेकंड शिफ्ट का तो आप कमेंट में कमेंट करके बता दीजिएगा, हम उस वीडियो में आपको कवर करवा देंगे। इस वीडियो की जो पीडीएफ है आप टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, साथ ही एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर लीजिएगा, वहाँ पर भी आपको मिल जाएंगी। दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में लेगी, सबसे पहले वाली पीडीएफ हमने डाल दी है टेलीग्राम पर, तो आप जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा। क्लियर है? और गाइस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले, आपके लिए और अच्छे से अच्छे वीडियोस हम लाने की कोशिश करते रहें। क्लियर है? चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से सेलेक्ट करके रखिएगा, ताकि जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले आप सभी के पास में पहुंच पाए। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।